हम सभी जानते हैं कि ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसके जीवन में कोई परेशानी ना हो। हर किसी की ज़िंदगी में कोई ना कोई दिक्कत होती है, हर किसी की लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम होती ही है। इन्हीं प्रॉब्लम से बचने के लिए व्यक्ति तरह तरह की कोशिश करता है ताकि उनकी लाइफ से ये सारी समस्याएं खत्म हो जाए, क्योंकि उसके जीवन में आने वाली तमाम मुश्किलों का असर और कारण का पता नहीं होता है। तो अगर आपके जीवन में भी रोज नई नई प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं तो घबराइए मत, हम आपके लिए कुछ ऐसे ही ज्योतिष उपाय लेकर आए हैं जो आपकी सारी परेशानियों का सफाया कर देगी। तो आइए जानते हैं कि वो अचूक उपाय है क्या। ये तो सभी जानते होंगे कि हिंदू धर्म में गाय को माता का रूप माना जाता है। इसी के साथ इनके दूध को बहुत पावन माना जाता है। मान्यता के अनुसार इनके घी से बनी चीजों को, खासकर दूध और घी को बहुत ही शुद्ध माना जाता है। इसलिए कहा जाता है कि भगवान को घी का दीपक लगाने से वे जल्दी प्रसन्न होते हैं, खासकर देवी लक्ष्मी। तो अगर आप अपने जीवन की सभी मुश्किलों से निजात पाना चाहते हैं तो देवी लक्ष्मी के समक्ष गाय के दूध से बने शुद्ध देसी घी से दीपक जलाएं। इससे आपकी सारी परेशानियां चुटकियों में दूर हो जाएं। वैसे तो ये उपाय हफ्ते में किसी भी दिन की जा सकती है, लेकिन अगर यह चमत्कारी उपाय शुक्रवार की रात को किया जाए तो इसका प्रभाव जल्द ही देखने को मिलता है। लेकिन जिस भी दिन आप ये उपाय करें उस दिन कुछ खास बातों का विशेष ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है। सबसे पहले तो शाम तक घर या बाहर के सभी कामों से निजात पा लें। उसके बाद घर की महिला रात में स्नान करके लाल रंग का वस्त्र पहने, मंदिर में दुर्गा जी की प्रतिमा या उनके चित्र रखे और घी का दीपक जलाकर दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। दीपक जलाते समय अपने सभी देवी देवताओं को अपनी सारी समस्याएं बताएं। दुर्गा सप्तशती का पाठ करने के बाद माता को घी के बने हलवे या फिर लड्डू का भोग लगाने के बाद दीपक को उठाकर घर के मुख्य दरवाजे के दाहिने हिस्से पर रखावें। ध्यान रहे कि इस उपाय को करने के बाद घर में कोई आना जाना न करे और बाहरी व्यक्ति इस उपाय को करते हुए कभी देखे भी नहीं। इस उपाय को करने के अगले दिन दीपक को जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से घर की सभी समस्याएं, नकारात्मक ऊर्जा, जो भी परेशानी है वो सब खत्म हो जाएगी और घर में सुख समृद्धि का वास होगा।